सर्जू नदी का जलस्तर खतरे के निसान से उपर होने के बाद किसानों का छलका आशू नमस्कार आप देख रहे हैं हमारा फेजू पेज मैं हूं सिवकुमाज चौधरी बाद को लेके बड़ी अपडेट को लेके आपके बीच में हाजिर हैं दुबोलिया विकास खंड के अंतरगर दिंगरापूर के दच्षिड बंदे के दच्षिड ये सर्जू नदी का बाद का पानी पहुँच चुका है नदी का पानी पहुचने से यहाँ पर खेती करने वाले किशानों के सामने अब संकट खड़ा होता दिखाई दे रहा है किशानों ने बताया है कि बंदे के दच्षिड उन्होंने धान की रुपाई की थी गन्नी की बुआई की थी परवर था और पसूं के चारे की ब्योस्ता की थी लेकिन बार का पानी एक आएक तेजी के साथ आने के चलते पूरा माजहा इलाका बार के पानी में डूब गया है आप यह तस्वीरे से यह तो पर देख पा रहा है कि जहाँ पर पसूं की चारे के लिए चरी बोई गई थी वो डूब गई है वहीं गंणा की फसल भी डूब रही है तथा परवर की फसल भी पूरी तरीके से डूब चुकी है यह तस्वीरे आप देख पा रहे हैं पूरी तरीके से यह तस्वीरे हैं जो नदी का पानी लबालब भरा हुआ है वहीं अगर किशानों से बात किजाएं किशानों ने बताया है कि नदी का पानी तेजी के साथ बढ़ रहा है और बार का पानी भरने के चलते उनके फसलों को काफी नुपसान हो गया है। और नदी वहीं बार को लेकर के प्रसासन पूरी तरीके से एलर्ट मोड में भी निजरा रही है लगाता रजिकारी बंधे का दवड़ा भी कर रहे हैं आईए सुनते हैं क्या है किशानों का दर्द। पहले आप लोग बार नहीं आती थी तो पस्वों को लेकर आते थे यहां लेकिन अब पानी भर गया तो पस्वों को कहां ले जाएंगे। अब बंधब रहेंगे और कहां जाएंगे। अब बंधब रहेंगे। अब हलत सब परियतान होईगे हैं फासल में जी। लोग लएगे हैं दुचार जेने और सब एवर तो भी हैंगे। इवर हैंगे। जब की नति एगे कि नधी में बार का पानी आगया है। शीकापी निच् सब परिया है। कर पानी थाग नहीं है तो तम ता आज जादे हो कि अपर तो पस्कुन को कहां ले जा रहे हैं आप तो पान देंगे बंदे बंदे बंदेंगे